नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका Aracademy के यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज हम फिर से एक बार Agriculture Extension का तीसरा पार्ट लेकर आए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सब लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए और चलिए शुरू करते हैं। तो आज हम आपको पढ़ाने वाले हैं teaching method जो एक्सटेंशन में यूज होते हैं, हमारे एक्सटेंशन वर्कर्स यूज करते हैं किसानों को समझाने के लिए कौन-कौन से टीचिंग मेथड्स होते हैं उसके बारे में। और इस जितना हम आज ये आपको पढ़ा रहे हैं इस वीडियो में से कम से कम एक या दो क्वेश्चन ज़रूर से ज़रूर UPCATET में पूछा जाएगा और हर साल पूछा जाता है इससे। तो चलिए इससे ध्यान लगाकर पढ़िएगा। तो शुरू करते हैं। तो पहला है according to use of nature and contact. According to contact तीन तरह के होते हैं teaching method हमारे, individual contact method, group method, तीसरा होता है हमारा कम्युनिटी या मास मेथड। तो पहला है हमारा इंडिविजुअल कॉन्टैक्ट मेथड। इसमें क्या होता है, लिखा है this method face to face और person to person contact between the rural people and extension worker. तो इसमें क्या होता है, फेस टू फेस कॉन्टैक्ट होता है किसका, जो हमारा ग्रामीण होता है या किसान होता है और एक्सटेंशन वर्कर का। इंडिविजुअल कॉन्टैक्ट मेथड होता है एक से एक्सटेंशन वर्कर, एक एक्सटेंशन वर्कर एक या दो किसानों से ही फेस टू फेस कांटेक्ट करता है। It is very effective in teaching. तो जाहिर सी बात है, अगर सिर्फ एक ही लोग को कोई एक चीज़ समझाई जाएगी एक दो एक लोग के द्वारा तो वो ज़्यादा इफेक्टिव होगी ही। वहीं अगर ज़्यादा लोगों को कोई एक आदमी समझाएगा तो वो फिर कम इफेक्टिव हो जाती है। तो ये इफेक्टिव मेथड है। Quantum of feedback available is very high. Feedback बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, इसका फीडबैक अच्छा मिलता है क्योंकि इफेक्टिव मेथड है। लेकिन स्लो कम्युनिकेशन है, स्लो कम्युनिकेशन ही होगा क्योंकि जब एक एक लोग को समझाया जाएगा तो फिर बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा इसको क्या करने में, आ, समझने में या सारे किसानों तक किसी बात को पहुंचाने के लिए टाइम लगेगा, इसलिए ये स्लो कम्युनिकेशन कहलाता है। इसके अंतर्गत कौन-कौन आते हैं, तो ये जो एग्जाम्पल है यही इसमें पूछे जाते हैं कि जैसे मान लीजिए पूछ लिया गया कि फार्म एंड होम विजिट किससे अंतर्गत आता है, तो वो आता है हमारा इंडिविजुअल कॉन्टैक्ट मेथड। तो ये एग्जाम्पल है इसके, farm and home visit, letter जो पत्र होते हैं, टेलीफोन कॉल, ऑफिस कॉल और रिजल्ट डिमॉन्स्ट्रेशन। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसमें फार्म एंड होम विजिट और रिजल्ट डिमॉन्स्ट्रेशन। बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि रिजल्ट डिमॉन्स्ट्रेशन हमारा कैसा कॉन्टैक्ट मेथड है, इंडिविजुअल या ग्रुप या मास। तो रिजल्ट डिमॉन्स्ट्रेशन हमारा इंडिविजुअल कॉन्टैक्ट मेथड है। तो ये हो गया हमारा इंडिविजुअल कॉन्टैक्ट मेथड। इसके बाद आता है हमारा group contact method. तो पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था कि ग्रुप कब कहलाता है, जब एक जगह दो से तीस पर्सन हो तो वो हमारा ग्रुप कहलाता है। तो यही है, रूरल पीपल आर फार्मर्स और are connected contacted in a group. एक ग्रुप में ये लोग क्या करते हैं, डिस्कशन करते हैं। कोई भी जो एक्सटेंशन वर्कर होता है ग्रुप बनाकर दो से तीस लोगों का एक ग्रुप बनाएगा और फिर अगर जो भी टॉपिक हो गया या जो नई टेक्नोलॉजी होगी या जो भी उसे किसी चीज़ का एक्सटेंशन करना होगा, प्रसार करना होगा, उसको एक ग्रुप में करेगा, दो से तीस व्यक्तियों के बीच में करेगा। यूजुअली जो ग्रुप बनाते हैं आमतौर पर वो हमारा बीस से पच्चीस लोगों का होता है, जहाँ पर एक एक्सटेंशन वर्कर कार्य करता है या किसी चीज़ को समझाता है और यहाँ पर भी फेस टू फेस कांटेक्ट होता है। तो ग्रुप के अंतर्गत कौन-कौन आते हैं, ये आते हैं इसमें symposium, pannel. हमने आपको बताया था कि symposium क्या होता है, दो से पाँच स्पीकर होते हैं, pannel में दो से आठ स्पीकर होते हैं। इसके बाद डिस्कशन, लेक्चर, लेक्चर जो होता है वो भी बीस से पच्चीस लोगों के बीच में होता है, वो भी ग्रुप कॉन्टैक्ट मेथड है। टूर हो गया हमारा, किसी जगह का टूर हो गया, टूर के माध्यम से किसी चीज़ को समझाना, वो भी हमारा ग्रुप कॉन्टैक्ट मेथड है। मेथड डिमॉन्स्ट्रेशन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मेथड डिमॉन्स्ट्रेशन किसके अंतर्गत आता है, group contact method के अंतर्गत। नेशनल डिमॉन्स्ट्रेशन, इसके बाद मीटिंग, जो कोई मीटिंग होती है वो भी हमारा group contact method के अंतर्गत आती है। मीटिंग के द्वारा किसी चीज़ को समझाना। Role playing, puppet show, puppet show जिसे कहते हैं एक प्रकार से जो पहले होते थे, अब तो इस समय ज़्यादा नहीं होते। पपेट शो मीन्स एक प्रकार से जैसे गुड्डे गुड्डियों का खेल जो गांव में दिखाया जाता था गांव में, वो हमारा पपेट शो के अंतर्गत आता था। स्लाइड हो गया, स्कूल हो गया, कॉन्फ्रेंस हो गई, जो हम कॉन्फ्रेंस करते हैं वो भी ग्रुप कॉन्टैक्ट मेथड के अंतर्गत आता है। सेमिनार भी आता है और ट्रेनिंग कैंप, ट्रेनिंग कैंप भी ग्रुप कॉन्टैक्ट मेथड के अंतर्गत आता है। फ्लैश कार्ड, ये सब इतनी जो चीज़ें हैं वो हमारा ग्रुप कॉन्टैक्ट मेथड के अंतर्गत आता है। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसमें सारे जो जो चीज़ें आती हैं, जो जो ग्रुप कॉन्टैक्ट मेथड के अंतर्गत आते हैं, उन सबको आपको अच्छे से याद रखना है। इसी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे कि मेथड डिमॉन्स्ट्रेशन किसके अंतर्गत आता है, symposium किसके अंतर्गत आता है, ट्रेनिंग कैंप किसके अंतर्गत आता है, ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे और इससे एक क्वेश्चन ज़रूर से ज़रूर UPCATET में पूछा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है मास और कम्युनिटी कॉन्टैक्ट मेथड। तो कम्युनिटी क्या होता है, हमने आपको बताया था, जिसमें जब तीस से ज़्यादा व्यक्ति होते हैं, व्यक्तियों का समूह होता है, वो हमारा कम्युनिटी कहलाता है। तो the large number of people are contacted for dissemination of news information. तो जब तीस से ज़्यादा व्यक्ति किसी चीज़ को समझते हैं या एक्सटेंशन वर्कर किसी चीज़ को समझाता है तीस से ज़्यादा व्यक्तियों का ग्रुप बनाकर, तो वो हमारा मास या कम्युनिटी कॉन्टैक्ट मेथड कहलाता है। इसके अंतर्गत कौन-कौन आते हैं, वो आता है हमारा bulletin आता है, इसके अंतर्गत leaflet आता है, बुकलेट आता है, folder आता है, Pumphlet आता है। तो आप सब समझते हैं, जैसे ये leaflet, बुकलेट या folder या Pumphlet हो गया, तो इसमें हम क्या करते हैं, Pumphlet हमने छपा लिए बहुत सारे, किसी चीज़ का प्रसार करने के लिए हमने हज़ारों Pumphlet छपा लिए और सबको बांट दिए। तो ये हमारा किसके अंतर्गत आएगा, कम्युनिटी कॉन्टैक्ट मेथड के अंतर्गत। इसी तरह न्यूज़पेपर, न्यूज़पेपर कोई ये तो है नहीं कि इंडिविजुअल के घर आता है, वो सबके घर में जाता है, बहुत लोगों के घर में जाता है, तो ये हमारा कम्युनिटी कॉन्टैक्ट मेथड हो गया। इसी तरह magzine हो गया, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होता कि सिर्फ दस लोग ही पढ़ेंगे, कोई भी पढ़ सकता है और कितने लोग भी पढ़ सकते हैं। इसी तरह जर्नल हो गया, exhibition हो गया। exhibition में कोई ये नहीं होता कि सिर्फ दस लोग देखेंगे, बीस लोग देखेंगे, बीस लोग से ज़्यादा नहीं देख सकते, कोई भी देख सकता है, इसमें कितने भी देख सकते हैं। और जनरली exhibition वगैरह में भीड़ होती है तो वहाँ पर बहुत सारे लोग देखते हैं। इसी तरह टेलीविज़न हो गया, सब लोग देखते हैं, रेडियो सब लोग सुनते हैं, सर्कुलर लेटर सबके लिए होता है, मेला होता है जो वो भी, poster, cinema, movie, drama and songs, ये सब हमारा किसके अंतर्गत आता है? मास और कम्युनिटी कॉन्टैक्ट मेथड के अंतर्गत। अगर आप सब सोचेंगे, आप खुद से ही सोचेंगे तो ये सब जितने मेथड हैं ये, तो इसमें बहुत सारे लोग इन्वॉल्व होते हैं। जनरली जो हमारा तीस लोगों का ग्रुप होता है, तीस से ज़्यादा ही इसमें इन्वॉल्व होते हैं, तो आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि ये मास और कम्युनिटी कॉन्टैक्ट मेथड है, ना कि ग्रुप मेथड। चलिए अब यहाँ पर कुछ दिया हुआ है डिफिनेशन के तौर पर, तो वो समझते हैं। हमने pannel आपको पहले भी बताया था। pannel में क्या होता है, दो से आठ स्पीकर होते हैं pannel में, दो से आठ स्पीकर होते हैं। symposium में क्या होता है, symposium में दो से पाँच स्पीकर होते हैं। नेक्स्ट है हमारा Pumphlet. तो Pumphlet क्या होता है कि आपने जनरली देखा होगा, लोग क्या करते हैं कि किसी चीज़ को प्रमोट करने के लिए या किसी चीज़ का प्रचार करने के लिए, जैसे मान लीजिए कोई नई कोचिंग ही कोई खोलता है या कोई नई शॉप खोलता है, तो रास्ते में खड़े करके किसी को वो लोग एक पर्चे टाइप का बांटते हैं, तो वो पर्चा ही हमारा Pumphlet कहलाता है, जिसमें उस चीज़ की सारी जानकारी रहती है कि हमने यहाँ पर कोचिंग खोली है, इतनी फ़ीस है, आप हमसे यहाँ कांटेक्ट करें। तो वो जो पर्चा होता है वो हमारा Pumphlet कहलाता है। तो ये कितना हो सकता है, ये बारह से चौबीस पेज का हो सकता है। कितने का? बारह से चौबीस पेज का Pumphlet. नेक्स्ट है हमारा leaflet. leaflet क्या होता है? It is a published material on a small paper in which there is a brief information of subject. Leaflet contains four to twelve pages. ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है कि Pumphlet में कितने पेजेस होते हैं, तो इसमें बारह से चौबीस पेजेस हो सकते हैं। वहीं leaflet में हमारे चार से बारह पेजेस। Which are stitch और स्टेपल एट अ सेंटर. तो ये क्या होता है, बीच में स्टेपल किया हुआ होता है और उसमें किसी एक टॉपिक की सारी जानकारी होती है। एक छोटा पेपर टाइप का होता है, ब्रीफ इंफॉर्मेशन जिसे कहते हैं बड़ी बड़ी जानकारी किसी टॉपिक की, वो उस leaflet में उस कागज़ पे होती है, तो वो हमारा कहलाता है leaflet. इसमें कितने पेजेस हो सकते हैं, फोर टू ट्वेल्व। अगला है folder. folder क्या होता है, it is a published material on a large paper. Its characteristics is that this paper can be folded once और twice due to its large size. तो folder जैसे आपने देखा होगा, आ, क्या होता है कि एक लार्ज पेपर होता है, किसी टॉपिक के बारे में पूरी जानकारी दी हो सकती है और ये इतना बड़ा होता है कि इसे दो या तीन बार मोड़ा जा सकता है, तो वो हमारा कहलाता है क्या, folder.
नेक्स्ट है bulletin. bulletin क्या होता है? It is a small published book consisting of five to eight pages. It contains the important and detail knowledge of any one subject. तो ये एक क्या होता है, एक बुक का बुक की तरह होता है। जैसे आपने देखा होगा क्या कोई प्रोग्राम होने वाला होता है तो वहाँ की एक छोटी छोटी बुकें बनाई जाती हैं पाँच से आठ पेजेस की, जिसमें उस प्रोग्राम का सारा शेड्यूल या बाकी चीज़ें दी होती हैं। तो इस तरह से जो जानकारी दी जाती है एक बुक के माध्यम से, जिसमें पाँच से आठ पेजेस हों, वो हमारा कहलाता है क्या, bulletin. क्या कहलाता है, bulletin. अगला है newspaper. Newspaper, it is an form of newspaper, newsletter, sorry, it is an form of newspaper. ये किसका फॉर्म होता है, न्यूज़पेपर का ही फॉर्म होता है, न्यूज़पेपर की तरह ही होता है। Which is published in small size and contains two और फोर पेजेस। तो इसमें कितने पेज होते हैं, दो से चार पेज। कितने पेज, दो से चार पेज। अगला है जर्नल या magzine. तो magzine क्या होती है, magazine contains the latest and important information provided by various extension agencies on varied subject matter. तो जर्नल और मैगजीन्स जनरली जैसे आप सभी जानते हैं, बहुत लोग पढ़ते भी होंगे, आप सब लोग कुरुक्षेत्र हो गए या जिस तरह तरह की magzine या पत्रिकाएँ पढ़ते हैं। तो ये क्या होती हैं, जैसे आपको भी पता है कोई मंथली होती है, कोई ईयरली होती है, कोई छः सिक्स मंथ की होती है। तो ये इनमें क्या होता है, लेटेस्ट टॉपिक डिस्कस किया जाता है किसी स्पेशल सब्जेक्ट पर, तो वो हमारा कहलाता है जर्नल या magzine. नेक्स्ट है सर्कुलर लेटर। सर्कुलर लेटर क्या होता है, the letter that is use to send the same information to many people at the same time is called the circular letter. जैसे आपने देखा होगा कि आप सभी मान लीजिए किसी कॉलेज में पढ़ते होंगे, किसी यूनिवर्सिटी में पढ़ते होंगे, तो वहाँ कॉलेज में आपने क्या देखा होगा, जैसे कोई जानकारी दी जाती है किसी ऑफिस के द्वारा, बड़े ऑफिस के द्वारा कि आज ये होना है, कल ये होगा, तो उसके लिए क्या किया जाता है, आप सब अलग-अलग हॉस्टल में रहते होंगे, लेकिन अलग-अलग हॉस्टल में एक नोटिस के रूप में एक सर्कुलर जारी कर जारी कर दिया जाता है और आपके हॉस्टल में लगा दिया जाता है। तो वो हमारा जो लेटर एक जारी किया जाता है वो हमारा सर्कुलर लेटर कहलाता है, जिसमें प्रोग्राम की जानकारी या किसी चीज़ की जानकारी दी होती है, किसी चीज़ का शेड्यूल दिया होता है, वो हमारा सर्कुलर लेटर कहलाता है। चलिए अगला है अकॉर्डिंग टू इक्विपमेंट। जो इक्विपमेंट होते हैं ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हमने ये जो आपको एक टेबल दी है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे एक क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाएगा। तो इसमें समझा देते हैं, ये भी तीन तरह के होते हैं, कैसे, audio aids, visual aids, audio visual aids. तो ऑडियो का मतलब क्या होता है कि जिसमें सिर्फ आवाज़ होती है, जिससे हम सिर्फ आवाज़ सुन सकते हैं, उसमें हम इमेज नहीं दे सकते या वीडियो नहीं देख सकते, वो हमारे कहलाते हैं audio aids. Visual aids क्या होते हैं, जिनमें हम सिर्फ वीडियो देख सकते हैं या जो विजुअल होते हैं जिनमें हम सिर्फ देख सकते हैं और उनकी आवाज़ नहीं सुन सकते, वो हमारा visual aids कहलाते हैं। और जो audio visual aids हैं उसमें क्या होता है कि आवाज़ भी होती है और जो हम क्या है उसमें चित्र भी देख सकते हैं या उसके वीडियो भी देख सकते हैं, तो उसमें देख भी सकते हैं और सुन भी सकते हैं, दोनों माध्यम होते हैं समझने के, तो वो हमारा audio visual aids कहलाता है। तो चलिए इसके बाद क्या होता है, प्रोजेक्टेड और नॉन प्रोजेक्टेड भी होता है। तो प्रोजेक्टेड और नॉन प्रोजेक्टेड का मतलब एक प्रकार से प्रोजेक्टेड का मतलब होता है कि किसी चीज़ को जब विजुअल होगी तो जो विजुअल होता है उसको एक पर्दे में प्रकट करना, किसमें, एक पर्दे में। जैसे हमने क्या करते हैं, किसी स्लाइड को प्रेजेंट करने के लिए एक पर्दा चाहिए होता है हमें बड़ा सा, तो वो पर्दा हमारा क्या कहलाता है, तो ऐसा प्रेजेंटेशन प्रोजेक्टेड कहलाता है। और नॉन प्रोजेक्टेड जिसमें हमें शो करने के लिए किसी पर्दे की ज़रूरत नहीं होती, वो हमारा नॉन प्रोजेक्टेड कहलाता है। तो इसमें से कैसे क्वेश्चन आएंगे कि मान लीजिए पूछ लिया गया कि स्लाइड is a, option में दिया होगा projected visual aids, projected audio aids, non projected visual aids या नॉन प्रोजेक्टेड audio aids. तो इसका जो आंसर होगा वो होगा हमारा slide is a projected visual aids. तो इस तरह करके इससे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये आपको टेबल बहुत ही अच्छी याद करनी है। तो इसमें audio aids कौन कौन से होते हैं, टेप रिकॉर्डर। टेप रिकॉर्डर में क्या होता है कि आप रिकॉर्ड करेंगे और उसे सुनेंगे, सिर्फ उसमें आवाज़ ही आएगी। रेडियो इसी तरह क्या होता है, रेडियो से सिर्फ आप सुन सकते हैं, ना कि उसमें कुछ देख सकते हैं। इसी तरह टेलीफोन में भी आप एक दूसरे से बात कर सकते हैं, ना कि एक दूसरे को देख सकते हैं। यहाँ पर मोबाइल फ़ोन की बात नहीं की गई, ना कि उसमें वीडियो कॉल की बात की गई है, टेलीफोन की बात की गई है। इसके बाद है प्रोजेक्टेड visual aids, जिसमें पर्दे की ज़रूरत होती है और वो सिर्फ विजुअल होते हैं, आवाज़ नहीं होती। जैसे स्लाइड्स, हाँ स्लाइड्स हम लोग प्रेजेंट करते हैं, जैसे आप ऑनलाइन क्लासेज लेते होंगे तो उनमें स्लाइड से आपको पढ़ाते होंगे, तो उसमें जो पढ़ाता है वो बोलता है, लेकिन जो स्लाइड होती है वो नहीं बोलती। स्लाइड में सिर्फ आपको दिखता है। तो स्लाइड क्या है हमारा, प्रोजेक्टेड विजुअल एड। इसी तरह फिल्म स्ट्रिप हो गई, साइलेंट फिल्म हो गई, ये हमारा क्या हो गया, विजुअल एड्स। साइलेंट फिल्म जिसमें आवाज़ नहीं होती। इसके बाद non projected visual aids, non projected हैं और विजुअल हैं, जिनमें पर्दे की ज़रूरत नहीं होती। जैसे पोस्टर, पोस्टर के लिए हमें क्या है, किसी पर्दे की ज़रूरत नहीं होती प्रेजेंट करने के लिए, पोस्टर खुद में अपने आप को प्रेजेंट करता है और दिखाता है। इसी तरह चार्ट खुद में अपने आप को दिखाता है, फ्लैश कार्ड हो गए, फ्लैनल ग्राफ्स हो गए, bulletin बोर्ड हो गए, फोटोग्राफ्स हो गए, ये खुद में अपने आप को शो करते हैं, ना कि इनको खुद को शो करने के लिए किसी पर्दे की ज़रूरत होती है। प्रोजेक्टेड प्रोजेक्टेड नहीं होते ये लोग, नॉन प्रोजेक्टेड होते हैं सब। इसके बाद ऑडियो विजुअल एड्स में प्रोजेक्टेड होते हैं कौन कौन से, टेलीविज़न। टेलीविज़न आपने देखा होगा कि वो एक पर्दे में भी शो होता है और विजुअल भी होता है और ऑडियो भी होता है। इसी तरह मोशन पिक्चर। इसके बाद नॉन प्रोजेक्टेड में ड्रामा, ड्रामा जो जैसे आपने कोई ड्रामा तैयार किया आठ दस लोगों ने मिलके, तो वो क्या होगा, आप उसमें डायलॉग भी बोलते हैं और उसको शो भी करते हैं एक्टिंग के द्वारा, तो वो हमारा ऑडियो विजुअल एड्स है और नॉन प्रोजेक्टेड है। इसी तरह लेकिन अगर उसी ड्रामे को आपको किसी टेलीविज़न में शो कर दिया गया तो टेलीविज़न क्या होता है, वो प्रोजेक्टेड हो गया। इसी तरह पपेट शो, पपेट शो जो हमारे होते थे पहले, एक प्रकार से जैसे मदारी का खेल या जो गुड्डे गुड्डियों का खेल जिन्हें धागे में बांध कर शो किया जाता था, वो हमारा पपेट शो कहलाता था।
चलिए नेक्स्ट डिफिनीशंस हैं। पहला है exhibition. exhibition क्या होता है? An exhibition is the systematic display of information, actual specimen, model, posters, photographs and charts. तो ये exhibition आप सभी जानते होंगे, किसी चीज़ को प्रेजेंट करते हैं, एग्जीबिट करते हैं, एक सिस्टमेटिक डिस्प्ले होता है इंफॉर्मेशन की और एक्चुअल स्पेसिमेन होता है, मॉडल होता है, एक प्रकार से किसी चीज़ का पूरा मॉडल होता है, तो वो हमारा कहलाता है exhibition. नेक्स्ट है हमारा मोशन पिक्चर्स और मूवी। तो movies are an effective tool for arousing interest among the people. They are the most suitable medium for attracting bigger audience. A film show is followed by a discussion with the villagers. तो आप सभी जानते होंगे कि जब आ, किसी चीज़ को हम क्या करते हैं, वीडियो के माध्यम से प्रेजेंट करते हैं, उसको पहले एक मूवी के रूप में प्रेजेंट करते हैं, तो क्या हो जाती है, ज़्यादा इंटरेस्टिंग होती है। इसी तरह एक्सटेंशन वर्कर्स भी ये टेक्निक यूज करते हैं किसी टेक्नोलॉजी को दर्शाने के लिए, किसानों तक पहुंचाने के लिए। पहले क्या करते हैं, उस टेक्नोलॉजी के बारे में एक फिल्म टाइप बनाते हैं, उसको क्या करते हैं, एक प्रोजेक्टर में पहले प्रेजेंट करते हैं, फिर उसके बाद क्या करते हैं, उसी टेक्नोलॉजी के बारे में डिस्कस करते हैं किसानों से। तो क्या होता है, वो एक ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाता है और किसान उसमें इंटरेस्ट लेता है और उसे सही से समझता है। तो वही हमारा क्या हुआ, मोशन पिक्चर। नेक्स्ट है पोस्टर। तो पोस्टर आप सभी जानते हैं कि क्या होता है कि किसी चीज़ को, जानकारी को एक पोस्टर के रूप में प्रेजेंट करना, वो पोस्टर ही है। तो पोस्टर शुड बी, इसका जो साइज है कितना होता है, fifty into seventy five centimetre. कितना, fifty into seventy five centimetre. Next है फ्लैनल ग्राफ। फ्लैनल जो, तो इसमें क्या होता है, flannel graph, it is a graph adhered to thick flannel cloth fixed on a board, it serves as good teaching aid. तो जो फ्लैनल क्लॉथ होता है, कपड़ा होता है, उसको क्या करते हैं, किसी चीज़ को या उसमें जानकारी को लिखकर एक बोर्ड पर फिक्स कर देते हैं फ्लैनल ग्राफ में। फ्लैनल का जो कपड़ा होता है उसमें किसी चीज़ को प्रेजेंट करके उसको एक बोर्ड पे क्या करते हैं, चिपका देते हैं, तो वो हमारा फ्लैनल ग्राफ कहलाता है। नेक्स्ट है फ्लैश कार्ड। तो फ्लैश कार्ड्स हमारे कार्ड्स की तरह ही होते हैं, बस इनमें क्या होता है कि कार्ड्स में हम खेलते हैं, लेकिन इन फ्लैनल फ्लैश कार्ड में हमारी जानकारी दी होती है। Flash cards are the set of small compact cards used for transmitting a unique idea. तो किसी आइडिया को ट्रांसमिट करने के लिए क्या होता है कि मान लीजिए बीस पच्चीस कार्ड्स हमने लिए और उसमें एक प्रकार से एक सीक्वेंशियल पूरी किसी चीज़ की हमने जानकारी इकट्ठी करके उनमें सारे में रख दी, तो वो जो कार्ड्स कहलाएंगे वो हमारे फ्लैश कार्ड्स कहलाएंगे। नेक्स्ट है puppet. Puppet it is a media to communicate with farmers. Puppets are suitable to village people. हाँ, तो ये क्या है, कम्युनिकेट कर, फार्मर से कम्युनिकेट कम्युनिकेट करने का एक मीडिया है, जो हमने आपको बताया था कि एक प्रकार से एक्टिंग करके दिखाई जाती थी, धागों से नाटक करके दिखाया जाता था गुड्डे गुड्डियों को या किसी और चीज़ का।
तो वो हमारा पपेट कहलाता है। तो और इसमें क्या होता है कि जनरली गांव के लोग ऐसी चीज़ों में ज़्यादा इंटरेस्ट लेते हैं। तो ये एक अच्छा मीडिया है किसके लिए, कम्युनिकेशन के लिए और किसी टेक्नोलॉजी को एक्सटेंशन वर्कर द्वारा एक्सटेंड करने के लिए। अगला है slides. Slide is a transparent picture और photograph in an individual mount projected through slide projector. तो यही कहा गया, हमने जो अभी आपको बताया था कि जैसे आप कुछ पढ़ते हैं या ऑनलाइन क्लास लेते हैं तो उसमें जो स्लाइड प्रेजेंट की जाती है, या आप भी कोई स्लाइड प्रेजेंट करने के लिए अगर आपने बनाई होगी तो उसको प्रेजेंट करते हैं तो हमारा एक visual aids है, और वही जो प्रेजेंट करने के लिए चीज़ बनाई जाती है वो हमारा स्लाइड कहलाता है। जब पर्दे पे उसे प्रेजेंट करते हैं तो वो हमारा स्लाइड कहलाता है। अगला है film strip. Film strips these are a kind of slides, ये भी एक काइंड स्लाइड्स की तरह ही होते हैं। Depicting a single idea in a form of story, एक स्टोरी के रूप में पूरी एक सिंगल आइडिया को ये क्या करते हैं, दर्शा देते हैं उसी स्लाइड में। स्लाइड में क्या करते हैं, जैसे कोई मेथड हो गया, उस मेथड को एक एक करके हर एक पेज में अलग अलग पेज में स्लाइड करते जाएंगे और एक पूरी उसकी मेथड को हमारा पता चल जाएगा शुरू से अंत तक कि कैसा होता है। Mounted and printed on a single length of 355 mm strip film. कितना होता है साइज इसका, 355 mm स्ट्रिप फिल्म। लास्ट है हमारा bulletin बोर्ड्स। तो bulletin बोर्ड्स क्या होता है, it is a kind of simple board serving the purpose of making announcement, displaying event of short duration. तो bulletin बोर्ड क्या होता है, जैसे अभी हमने आपको बताया सर्कुलर क्या होता है, तो सर्कुलर अगर जारी करना होता है तो जनरली क्या होता है कि एक बोर्ड होता है हर हॉस्टल में, अगर आपने देखा होगा या कुछ भी होता है, तो उस bulletin बोर्ड में क्या करते हैं, उस सर्कुलर को हम लगा देते हैं। तो bulletin बोर्ड एक जरिया होता है किसी चीज़ को क्या करने का, अनाउंसमेंट करने का या डिस्प्ले करने का। उसमें हमने सर्कुलर लगा दिया, कोई लेटर आया है वो हमने लगा दिया, और bulletin में हमारा क्या करते हैं, डेली का डेली हम जो भी न्यूज़ होती है वो हम चेंज करते रहते हैं, तो वो हमारा bulletin बोर्ड होता है। तो चलिए दोस्तों, ये था आज का हमारा एक्सटेंशन का तीसरा पार्ट, और उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। और ये हम आपसे कह रहे हैं कि इससे एक या दो क्वेश्चन ज़रूर से ज़रूर पूछे जाएंगे, हर साल पूछे जाते हैं, तो इसे आप बहुत ही अच्छे से पढ़िएगा। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने मित्रों से बताइए सब्सक्राइब करने को, और उन्हें बताइए। और आप हमारे वीडियो लगातार पढ़ते रहिए। हम आपसे ये नहीं कह रहे कि आपको पूरा पेपर हम इससे फंस जाएगा, लेकिन आपको बहुत ही ज़्यादा मदद मिलेगी और बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन आपको एग्ज़ाम में मिलेंगे। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।